Introducing Weebill 2 camera gimbal. Guys cinematic videos बनाने के लिए भले ही हमारे पास एक बढ़िया कैमरा हो या ना हो, बट अगर हमारे पास एक बढ़िया गिम्बल हो ना और हमारे पास एक बेसिक सा डीएसएलआर हो तो हम काफ़ी बढ़िया आउटपुट निकाल सकते हैं। और मजे की बात तो ये है कि हमारे पास आज रिसेंटली लॉन्च हुआ weebill 2 है, जिसका हम करने वाले हैं टेस्ट। तो मैं आपको क्लियर कर रहा हूँ, ये वाली वीडियो लंबी होने वाली है क्योंकि इस गिम्बल के फीचर्स इतने ज़्यादा हैं, इतने कमाल के हैं कि आप देख के खुद खुश हो जाएंगे कि क्या गिम्बल बनाया है Zhiyun brand ने। मतलब बहुत सारे फीचर्स हैं, हम इसका टेस्ट करते करते थक गए थे, इतने ज़्यादा इसमें फीचर्स हमें देखने को मिले और पूरा दिन हमें शूट में लग गया था। तो आप हिसाब लगा सकते हैं ये इस वीडियो में मैं आपको क्या-क्या दिखाने वाला हूँ। तो करते हैं इस वीडियो को शुरू और देखते हैं किस तरह की प्रोडक्ट क्वालिटी हमें मिलती है इस गिम्बल की। I swear मुझे अब तक का सबसे बेस्ट गिम्बल लगा। मैं पहले क्रेन 2 यूज़ करता था, डीजे की भी मैंने यूज़ करे, बट इस गिम्बल की बात ही अलग है और सबसे बेस्ट इसमें फ्लिप आउट स्क्रीन है। अब ये कैसे काम करती है बाकी सारी चीज़ें आइए देखते हैं। तो बात शुरू करते हैं सबसे पहले गिम्बल के डिजाइन की। देखो गाइस, गिम्बल का डिजाइन हो या फिर किसी भी चीज का डिजाइन हो, अगर वो इंप्रेसिव हो ना, उसकी क्वालिटी बढ़िया हो, तो वो बायर को सबसे ज्यादा इंप्रेस करता है। और इस गिम्बल ने भी यही किया। जब मैंने इसको पहली लुक में देखा मेरे को बहुत पसंद आया क्योंकि इसका डिजाइन काफी क्रिएटिव है और जो बिल्ड क्वालिटी है ना गाइस, वो वाकई लाजवाब है। मैं इससे पहले क्रेन 2 यूज कर रहा था, उसके बाद मैंने ये गिम्बल यूज किया तो बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का जो है अपग्रेड देखने को हमें मिलता है। हालांकि मैंने जो है गिम्बल जो है इसके साथ मैंने हैंडल जो है लगाया हुआ है अलग से। ये जो है इसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा, बट ये भी बहुत काम की चीज़ है। इसको आप हटाते तो और भी लाइट वेट हो जाते हैं, बट वैसे भी ओवरऑल ये अभी कॉम्पैक्ट और लाइट वेट है। अब इस गिम्बल की खास बात एक ये भी है कि इसका लॉकिंग मैकेनिज्म बहुत ही कमाल का है गाइज। अगर आपने कोई भी पहले गिम्बल यूज़ किया होगा तो आपको ध्यान होगा उसमें हम ना इस तरह के स्क्रू ज़्यादा जो है टाइट करते हैं, इस तरह के। इसमें ये बहुत लिमिटेड है। इसमें एक नए तरह का लॉकिंग मैकेनिज्म आया जिसको आप अप एंड डाउन करके जो है इजीली लॉक कर सकते हैं। तो काफ़ी ना कॉम्पैक्ट हो जाता है, जिसकी मदद से गिम्बल जो है आप इजीली कहीं भी कैरी कर सकते हैं। और गाइज अगर मैं बात करूं इसके बटन कंट्रोल्स की, तो आपको तीन तरह के बटन यहाँ पे देखने को मिलते हैं, पैन, फॉलो, लॉक और फॉलो का। और यहाँ पे है साइड में हमें एक मिलता है रिकॉर्डिंग बटन और इस तरफ है जॉयस्टिक जिससे आप जो है कैमरा कंट्रोल कर सकते हैं। ये गाइस हमें देखने को मिलता है फोकस व्हील, जिसकी मदद से आप फोकस करवा सकते हैं, अपनी कैमरा सेटिंग चेंज कर सकते हैं या फिर इसको रोल करवा सकते हैं। ये बहुत काम की चीज़ मेरे को लगी। और इस तरफ गाइस आपको जो है अलग से अगर आप इसके साथ कोई भी कनेक्टिविटी करना चाहते हैं तो यहाँ पे जो है आपको स्क्रू दे रखा है, आप यहाँ पे कर सकते हैं। अब आप में से काफी सारे लोगों के माइंड में ये सवाल आ रहा होगा कि इसकी बैटरी कहाँ पे है। तो गाइस इसकी बैटरी जो है यहाँ पे है, हैंडल के अंदर है। बहुत ही कमाल की जो है मेरे को ये चीज़ लगी कि बैटरी जो है इसकी काफ़ी हैंडी कर दी है। इस तरह से गाइस जब भी मैं गिम्बल पकड़ता हूँ तो मैं इजीली कंट्रोल इसे कर सकता हूँ। और इसका बैटरी बैकअप है गाइस 9 घंटे का, जहाँ पे आपको इस तरफ से चार्जिंग का पोर्ट मिलता है। यहाँ पे है टाइप सी चार्जिंग पोर्ट। अगर आप इसको ओपन करते हैं इस हिसाब से तो आप चार्जिंग कर सकते हैं और काफ़ी फास्ट जो है ये गिम्बल चार्ज हो जाता है। तो ओवरऑल काफ़ी डिज़ाइन बढ़िया है। और एक खास बात गाइस मेरे को ये भी लगी, इसके अंदर जो हमें बेस प्लेट मिलते हैं ना वो मैनफ्रोटो के मिलते हैं। तो अगर आप मैनफ्रोटो का Tripod, मोनोपोड कुछ भी यूज़ करते हैं, मान लीजिए आप किसी वेडिंग शूट पे आप Tripod पे शूट कर रहे हैं, आपको फटाफट से गिम्बल पे लगाना है, तो वही बेस प्लेट इस पे भी लग जाएगी। तो बहुत कमाल की चीज़ मेरे को लगी। तो ओवरऑल डिज़ाइन काफ़ी इंप्रेसिव है, चाहे बटन कंट्रोल्स हो या फिर ये जो पीछे टैप का बटन है ये हो, या फिर लॉकिंग मैकेनिज्म हो, बिल्ड क्वालिटी हो, या फिर ओवरऑल जो फील है वो काफ़ी बढ़िया है। आप खुद देख सकते हैं इस वीडियो में कितना हैंडी लग रहा होगा आपको ये। मैं आराम से इसको पकड़ के कैरी कर सकता हूँ, हालांकि मैंने इसको सारे एक्सेस से लॉक कर रखा है, बट ओवरऑल काफ़ी बढ़िया है और स्क्रीन ने तो मेरा दिल ले ही रखा है गाइस। तो टू बी वेरी ऑनेस्ट मेरे को बहुत मजा आया। और एक चीज़ मैं आपको क्लियर करना चाहूंगा गाइस, इस गिम्बल के बारे में बताने के लिए, रिव्यू करने के लिए मुझे कोई भी जो है पेड प्रमोशन नहीं मिली। अपनी तरफ से जो मेरे को अच्छा लग रहा है मैं बता रहा हूँ, जो मेरे को बुरा लगेगा वो भी मैं पूरी वीडियो में आपको बता दूंगा। तो ओवरऑल काफ़ी बढ़िया है, अच्छा गिम्बल है और डिज़ाइन तो इसका लाजवाब है ही। अब ये तो हो गई गाइस डिज़ाइन की या फिर ओवरऑल क्वालिटी की बात, बट डिज़ाइन के अलावा इसके अंदर गाइस कितनी बढ़िया परफॉर्मेंस करने की कैपेबिलिटी है वो भी होना अच्छा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखते हैं कितनी अच्छी जो है इसकी कैपेबिलिटी है, कैसे शूट करता है, कितना स्टेबलाइज फुटेज हमें देखने को मिलेगा अगर हम इस पर अपना कैमरा माउंट करते हैं। तो तो गिम्बल को टेस्ट करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा ओवरव्यू देना चाहूँगा। तो मैंने इस गिम्बल पे लगाया हुआ है कैनन का R six R F fifty M M के साथ में। और गाइस जो भी आप मोड सेलेक्ट करना चाहते हैं वो आप बटन कंट्रोल्स के अलावा टच स्क्रीन ऑपरेशन से भी कर सकते हैं, चाहे फॉलो मोड है या कोई भी मोड हो। और गाइस इसके अलावा जब हम गिम्बल को यूज़ करते हैं ना, तो ये जो फोकस व्हील है या फिर ये जो व्हील है, इससे आप काफ़ी फीचर्स एनेबल कर सकते हैं। आप अपने कैमरा को रोल करना चाहते हैं तो वो भी आप रोल कर सकते हैं, नहीं तो I S O, aperture, ये सारी सेटिंग्स आप इस व्हील की मदद से कर सकते हैं। मैं इस वीडियो में weebill 2 का प्रो वर्जन यूज़ करूँ जिसमें काफ़ी accessories हमें साथ में मिलते हैं। तो अगर आपने मेरी Unboxing Video नहीं देखी तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार आप वो वीडियो देख लें, उससे आपको आइडिया होगा कि मेरे को प्रो किट में क्या क्या accessories मिली थी इस गिम्बल के साथ में, जो मैं इस वीडियो में सारी दिखाने वाला हूं। और इन accessories की मदद से गाइस जो शूटिंग करने का एक्सपीरियंस है ना वो काफ़ी ज़्यादा ईजी हो चुका है। आप हर तरह के शॉट आसानी से ले सकते हैं, चाहे बात हो लो एंगल की या फिर टॉप एंगल शॉट्स की। एंड एक चीज़ इस गिम्बल की काफ़ी बेहतरीन है, वो है ऑटो कैलिब्रेशन। उससे क्या होता है, जैसे ही आप अपने कैमरे को इस गिम्बल पर माउंट करते हैं और ऑटो कैलिब्रेशन पर क्लिक करते हैं तो इससे गाइस जो गिम्बल है ऑटोमेटिकली आपके कैमरा के पे लोड के हिसाब से सारी मोटर सेटिंग कर देता है, ताकि जब आप शूट करें तो आपकी जो गिम्बल की बैटरी है उस पर ज़्यादा लोड ना पड़े और आपका जो गिम्बल का बैटरी बैकअप है वो भी ज़्यादा टाइम तक रहे। तो ये काफ़ी कमाल का फीचर मेरे को जो है इस गिम्बल में लगा और सारी सेटिंग्स हमें डिस्प्ले में मिल जाती हैं। तो ये तो हो गया ओवरव्यू इस गिम्बल का, बट अब करते हैं इस गिम्बल को टेस्ट। मैं आपको कुछ वीडियो के सैंपल्स दिखाता हूँ बिहाइंड द सीन के साथ में, जिससे आपको आइडिया होगा कि किस तरह की स्टेबलाइजेशन करता है ये गिम्बल। और हम सबसे पहले यूज़ कर रहे हैं लॉक मोड, जिसमें क्या होता है हमारे एक्सिस जो है सारे लॉक रहते हैं, हम जिस भी डायरेक्शन में कैमरा को सेट करें वो उसी में ही रहता है, चाहे हमारा हाथ कितना मर्जी हिले। तो इस शॉट में जो कैमरा की पोजीशन है वो है लॉक फेस के ऊपर और मैं बैक वॉक कर रहा हूँ, बट जो स्टेबलाइजेशन है वो काफ़ी बढ़िया देखने को मिल रही है।
आर एफ फिफ्टी एम एम में इमेज स्टेबलाइजेशन नहीं है, फिर भी जो फुटेज है वो काफ़ी स्टेबलाइज है, आप देख सकते हैं। तो लॉग मोड में काफ़ी इंप्रेसिव जो है रिजल्ट हमें देखने को मिले। अब नेक्स्ट मोड जो हमने टेस्ट किया वो है पॉइंट ऑफ व्यू मोड, और इस मोड को शूट करना काफ़ी चैलेंजिंग था। शुक्र है इस गिम्बल में दो हैंडल लग जाते जिसकी मदद से काफ़ी आसान हो गया। और आप गाइज अगर रिजल्ट देखें तो काफ़ी इंप्रेसिव है, पूरा प्रोस्पेक्टिव, पूरा पॉइंट ऑफ व्यू जो है इस गिम्बल की मदद से मैं दिखा पाया और काफ़ी बढ़िया जो है स्टेबलाइज मूवमेंट जो है मैं कैप्चर कर पाया। तो नए तरह के शॉट जो है हम काफ़ी बढ़िया निकाल पाए इस गिम्बल को यूज़ करके पॉइंट ऑफ व्यू मोड में। अब नेक्स्ट मोड जो हमने टेस्ट किया वो है फॉलो मोड। फॉलो मोड में क्या होता है, जैसे ही हमारा हैंड मूव करता है उस हिसाब से जो है डायरेक्शन जो है हमारे कैमरे की भी फॉलो होती है। तो गिम्बल बेसिकली हमारे कैमरा को हैंड मूवमेंट के हिसाब से जो है मूव करता है। तो ये शॉट जो है मैंने लो एंगल से ली, जिसमें जैसे जैसे मैं अपने हैंड को मूव कर रहा था, मैं अप एंड डाउन कर रहा था कैमरा को या फिर बैक वॉक कर रहा था, उस हिसाब से जो है कैमरा मूव हो रहा था मेरे हैंड मूवमेंट को फॉलो करके। और जो रिजल्ट्स थे वो भी काफ़ी इंप्रेसिव लगे। जो लो एंगल शॉट है बहुत अच्छे से जो है आर सिक्स ने इस गिम्बल के साथ लिया। और फोकस की बात करें या फिर ओवरऑल स्टेबलाइज की बात करें, दोनों चीज़ें अच्छे से वर्क करी इस मोड में। अब ये वाला जो मोड है ये काफ़ी ज़्यादा फेमस है, स्पेशली इंस्टाग्राम की रील्स पर या फिर टिकटॉक की रील्स पर हमने ये शॉट काफ़ी देखा है। और ये है 360 मोड, जिसमें गाइस जो हमारी मूवमेंट है वो 360 रोल करती है कैमरा में। तो ये शॉट जो है प्रॉपर गिम्बल की मदद से लिया गया, जिसकी मदद से मैंने पूरा 360 रोल जो है अपने कैमरा को किया। तो ये भी काफ़ी बढ़िया जो है इस गिम्बल ने परफॉर्म करा। अब लास्ट मोड हमने टेस्ट किया गो मोड, जिसमें कैमरा काफ़ी जल्दी से रिस्पॉन्स करता है गिम्बल की मूवमेंट के हिसाब से। और ये वाला जो एक्सट्रीम टेस्ट था इसमें भी जो वीबिल 2 ने है कमाल की परफॉर्मेंस दी। अगर आप फुटेज देखें तो बहुत ही बढ़िया स्टेबलाइज फुटेज हमें देखने को मिलती है अकॉर्डिंग टू our running, क्योंकि हमने बहुत तेज रन किया था बट उस हिसाब से स्टेबलाइज काफ़ी अच्छा इस गिम्बल ने किया। अब इन मोड्स के अलावा आपको और भी कई तरह के मोड्स जो हैं इस गिम्बल में देखने को मिलेंगे, बट अगर हम एक एक मोड चेक करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी। पर हमें इसमें बहुत तरह के मोड्स देखने को मिलते हैं जिससे आप ज़्यादा क्रिएटिव, ज़्यादा अच्छी सिनेमैटिक वीडियोस बना सकते हैं। या फिर अगर आप व्लॉगिंग करना चाहते हैं तो आप ट्रिपल टैप करके कैमरा को अपनी तरफ मूव करके इजीली व्लॉग कर सकते हैं, क्योंकि गिम्बल काफी लाइट वेट है और आप जब वाइड एंगल के साथ व्लॉगिंग करेंगे तो आपको काफी बढ़िया एक्सपीरियंस मिलने वाला है, क्योंकि मिररलेस कैमरा और लाइट वेट गिम्बल का जो कॉम्बो है काफी कमाल का है व्लॉगिंग सेटअप के हिसाब से। सो ऑलमोस्ट स्टेबलाइजेशन का टेस्ट तो हमने कर ही लिया गाइस, बट इसके अलावा इस गिम्बल में और भी कमाल के फीचर्स हैं। जो इसकी कॉम्पैटिबिलिटी पावर है ना अदर डिवाइसेस के साथ, वो बहुत ही लाजवाब है। आइए मैं आपको दिखाता हूँ कुछ डिवाइसेस के सैंपल्स के साथ इसको कनेक्ट करके, जिससे आपको आइडिया होगा कि इस गिम्बल के साथ आप और क्या-क्या कर सकते हैं। तो इस एक्सेसरी का नाम है वीडियो वायरलेस ट्रांसमिशन सिस्टम। तो ये बेसिकली आपके गिम्बल की जो है नीचे की तरफ अटैच होता है और इसका काम होता है, अगर आप गिम्बल में लगी हुई फ्लिप आउट स्क्रीन को एक मॉनिटर की तरह यूज़ करना चाहते हैं तो आप इजीली इस डिवाइस की मदद से कर सकते हैं। तो स्पेशली जब हम लो एंगल शॉट लेते हैं या फिर ऐसे शॉट लेते हैं कि जहाँ पे हमें डिस्प्ले दिखाई नहीं देती कैमरा की, या फिर अगर आप सोनी का कैमरा यूज़ करते हैं जिसमें फ्लिप आउट स्क्रीन नहीं होती, तो उस तरह के सिनेरियो में ये डिवाइस काफ़ी काम का है।
इस डिवाइस की मदद से गाइज आप अपने गिम्बल की स्क्रीन पर मॉनिटर ला सकते हैं और ईजिली जो है फोकस करवा सकते हैं। बाकी सारी चीज़ें जो भी आप कंट्रोल करना चाहते हैं वो ईजिली आप कर सकते हैं। और इसके अलावा गाइज हमें इस प्रो किट में फॉलो फोकस सिस्टम भी मिलता है, जिसकी मदद से हम फोकस व्हील से जो है फोकस करवा सकते हैं या फिर अपने कैमरा से जूम करवा सकते हैं। अब ये तो फीचर्स हो गए गिम्बल के अंदर, बट जब आप गिम्बल को अपने फ़ोन में कनेक्ट करेंगे ZY Play app से, तो आप अपने ऐप से भी जो है गिम्बल की मूवमेंट को कंट्रोल कर सकते हैं। और ये चीज़ काफ़ी कामयाब, काफ़ी कमाल की, काफ़ी प्रिसाइज मेरे को लगी। जैसे जैसे मैं अपने कैमरा की मूवमेंट कर रहा था तो काफ़ी बढ़िया जो है गिम्बल मूव कर रहा था। तो कई बार ऐसे शॉट्स होते हैं जो हम खुद से लेना चाहते हैं बट हम गिम्बल नहीं चलाना चाहते हैं, हम सिर्फ मूवमेंट को जो है करवाना चाहते हैं, तो वो हम जो है अपने कैमरा से कर सकते हैं। और स्विच कंट्रोल आपको ऐप में देखने को मिलता है, जिसमें आप अगर ऑन करना चाहते हैं तो आपका कंट्रोल जो है फॉलो करेगा गिम्बल, और उसे अगर आप ऑफ कर देते हैं तो आपका गिम्बल जो है कंट्रोल मूवमेंट को फॉलो नहीं करेगा। तो ऐप में ना आपको काफ़ी तरह के कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं जो बहुत ही ज़्यादा इस गिम्बल को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बना देते हैं। इसी तरह से गाइज अगर आप जॉयस्टिक कंट्रोल अपने फ़ोन से करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। ऐप में आपको इनबिल्ट जॉयस्टिक देखने को मिलेगी जो आप अपने फ़ोन से वायरलेसली कमांड देके जो है यूज़ कर सकते हैं। तो ये काफ़ी बढ़िया मेरे को लगा, आप अपने फ़ोन से ही सारी कमांड देके सारे शॉट डिज़ाइन कर सकते हैं। और सबसे बेहतरीन, अगर आप किसी सब्जेक्ट को, किसी चीज़ को ट्रैक करवाना चाहते हैं कि गिम्बल जो है ट्रैक करे उस चीज़ को, तो वो भी आप ऐप के थ्रू कर सकते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि गिम्बल जो है मेरे हैंड को ट्रैक कर रहा है। जैसे जैसे मैं अपने हैंड को मूव करूंगा, गिम्बल मूव करके मेरे हैंड को ट्रैक करेगा। तो ये भी बहुत बढ़िया चीज़ है, आप काफ़ी अच्छे जो है कंट्रोल जो है ऐप की मदद से ले सकते हैं। तो ये भी इस गिम्बल को और भी बढ़िया और भी पावरफुल बनाता है। So no doubt guys, overall quality काफ़ी कमाल का, काफ़ी हैंडी गिम्बल जो है हमें Zhiyun की तरफ से मिलता है। मैं काफ़ी इंप्रेस हुआ और मैं इसको पिछले 10-15 दिन से यूज़ करूँ। काफ़ी वीडियोस में मैंने इसको ट्राई करके देखा, फिर जाके मैंने सोचा मैं इसको रिव्यू करूँगा और काफ़ी मज़ा आया। चाहे बात हो इसके लॉकिंग सिस्टम की, चाहे बात हो इसके कंट्रोल्स की, ए टू जेड मुझे जो है सारी चीज़ें मुझे काफ़ी बढ़िया लगी। और गाइज जो हैंडल है ना, ये सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, बहुत ही बढ़िया मेरे को ये चीज़ इसकी लगी। खैर अगर आप गाइज ये गिम्बल को खरीदना चाहते हैं तो आपके लिए गाइज मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक डाला हुआ है, जहां से आप परचेज कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों को जो है पता नहीं चल पाता कहाँ से परचेज करना है, तो मैंने लिंक दे रखा है, वहाँ से आप इसे परचेज कर सकते हैं। हो सकता है आपको डिस्काउंट भी मिले, अमेजोन पे आजकल चल रहे होते हैं ऑफर या फिर फ्लिपकार्ट पे, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। और इसके अलावा वीडियो में लगी मेहनत गाइस, इस वीडियो में बहुत मेहनत लगी है, तो मैं चाहता हूँ अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि हम इसी तरह से और भी मेहनत करते रहें, पूरा दिन हार्डवर्क करके जो है आपके लिए वीडियो लाएं और आप इसी तरह से गाइज हमें प्यार करते रहे। तो ठीक है guys, see you until next video. आप सभी अपना ध्यान रखें।